नमस्कार दोस्तों, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने प्लेटफॉर्म the educator पे, जहां पे हम लोग टीचिंग एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करते हैं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे और अच्छे भी होंगे इस पेंडेमिक में। तो आप लोगों के लिए एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं लेके आया हूं KVS PRT की प्रिपरेशन के रिगार्डिंग। आप लोगों ने बहुत कमेंट करा कि सर KVS PRT की प्रिपरेशन को स्टार्ट कराइए, तो आप लोगों के लिए मैंने ये क्लासेस स्टार्ट करा दी है। आपको भी मेरा एक काम करना होगा, क्लासेस को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच शेयर करें। आपके जो भी दोस्त, आपके जो भी साथी हैं जो KVS PRT की प्रिपरेशन करने में लगे हुए हैं, तो प्लीज़ आप क्या करो, उन तक क्लासेस को शेयर कर दो। दूसरी बात, हो सके तो अपने व्हाट्सएप स्टेटस में इसको, इस वीडियो की जो लिंक है उसको लगा दो, तो बड़ी मेहरबानी होगी आप लोगों पे। Thank you so much. एक छोटा सा मैसेज था। अब मैं बात करने वाला हूँ KVS PRT की हिंदी की सिलेबस क्या होगी। मैं आपको हिंदी और इंग्लिश की क्लासेस, आपको एक दिन हिंदी की क्लासेस, एक दिन इंग्लिश की क्लासेस रोज़ मिल जाएगी शाम के 3 बजे। आप इस बात को नोट कर लो, शाम के 3 बजे रोज़ क्लासेस अपलोड कर दी जाएगी चैनल पे। तो आप क्या करते हो ना, चैनल जो आपको नीचे में रेड बटन दिख रहा होगा, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है आपको। दूसरी बात, सब्सक्राइब करने से काम नहीं चलेगा, आपको बेल आइकन भी प्रेस कर देना है, घंटी बजा देना है, तभी आपको वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बराबर रेगुलरली मिलती रहेगी। तो अब मैं आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूं कि हिंदी के सिलेबस क्या है, हिंदी में कौन कौन से टॉपिक को आपको पढ़ना है। देखो, हिंदी के सिलेबस दो पार्ट में क्वेश्चंस आते हैं, पार्ट 1 और पार्ट 2 में। तो सबसे पहले मैं बता दूं आपको, पार्ट 1 में जो है 10 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा और पार्ट 2 में भी 10 मार्क्स का क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। आपको फ्लैश करके भी मैं दिखा दूंगा कि क्वेश्चंस के कैसे कैसे क्वेश्चन PRT 2018 में आया था। और दूसरी बात, आपको नीचे कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ मिलेगा प्लेलिस्ट का कमेंट, है ना। तो आपको क्या करना है ना, वो जो कमेंट मिलेगा प्लेलिस्ट की, आपको जाके पूरी वीडियो देख लेनी है प्लेलिस्ट में। 2018 का पेपर अगर आप लोगों ने देख लिया तो आपकी अंडरस्टैंडिंग बन जाएगी कि KVS PRT का सिलेबस क्या है, कैसे क्वेश्चन आते हैं। हिंदी के दो पार्ट के जो क्वेश्चंस आए हुए हैं एग्जाम में, मैंने उसे भी वीडियो में करा रखा है। तो आप जाके पहले प्रीवियस ईयर की क्वेश्चन को प्लीज़ देख लो। कल से क्लासेस शुरू होगी तो आप लोग तब तक उस वीडियो को देख लेना। और एक बात, आपको कमेंट भी करना है कि मैंने सर देख लिया है, क्लासेस आप स्टार्ट कर दो, तो मैं समझ जाऊंगा कि कितने लोग सच में सीरियस हैं पढ़ाई को लेके। तो चलिए आज की टॉपिक के बारे में आप लोगों को मैं बता दूं कि कौन कौन से टॉपिक को आपको करना है हिंदी के सिलेबस के लिए। तो सबसे पहले जान लो आप कि सबसे पहले आपको जो करना है टॉपिक वो है आपका भाषा, ठीक है ना। तो आपको भाषा करना है, दूसरा है आपका संज्ञा, तीसरे नंबर पे आएगा सर्वनाम, चौथे नंबर पे विशेषण। आपको फ्लैश में भी दिख रहा होगा, don't worry, आप इसकी स्क्रीनशॉट ले सकते हो या फिर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जाके इस PDF को अवेल कर सकते हो। विशेषण, क्रिया, फिर आएगा अव्यय, लिंग में आपको स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, ये आपको देखने को मिलेगा। फिर आएगा आपका उपसर्ग, फिर आएगा प्रत्यय, फिर वचन। वाक्य रचना में आपको देखने को मिलेंगे कि आपको बताना है कि संरचना के आधार पर, रचना के आधार पर वाक्य कितने भेद होते हैं, ये आपको देखने को मिल जाएगा। विलोम शब्द यानी कि एंटोनिम्स यानी कि विपरीतार्थक शब्द, और फिर आएगा एकरूपी भिन्नार्थक शब्द, फिर आएंगे मुहावरे, अलंकार, विराम चिन्ह, और फिर आएगा पद परिचय। संधि भी आपको इसमें करना है कवर। और फिर आएगा एकार्थी और एकार्थी शब्द और अनेकार्थी शब्द। उसके बाद अंत में आपको फिर देखने को मिल जाएगा अनेक शब्दों के बदले एक शब्द और तत्सम और तद्भव, ठीक है ना, ये भी शब्द आपको पूछे जाएंगे। समास को भी पढ़ना है, पिछले साल समास से भी क्वेश्चंस आपको देखने को मिले थे। उसके बाद आपको देख लो लोकोक्तियां तो मिलेंगे ही मिलेंगे, और अपठित गद्यांश यानी कि पैसेज। और अंत में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको देखने को मिलेगा वो है शिक्षण की प्रभावी विधियां, यानी कि आपको थोड़ी सी पेडागोजी को भी इंक्लूड किया जाएगा। लेकिन पिछले पेपर को मैं अगर देखूं तो 2018 में एक भी पेडागोजी के क्वेश्चन नहीं आए थे। फिर भी मैं आपको अपठित जो ये शिक्षण की प्रभावी प्रविधियां हैं, विधियां हैं, उसको मैं पढ़ा दूंगा आपको। Don't worry, मिलके हम लोग तैयारी करेंगे। और KVS की एक सीट आपको लेनी है और इसके लिए तैयारी जम के करना है, क्योंकि कंपटीशन जो है बहुत अप लेवल का है। आप इसको जान लो, कंपटीशन आपका हाई लेवल का देखने को मिलेगा। तो आपको इसकी जो PDF अगर चाहिए सिलेबस का, हिंदी सिलेबस का डिटेल आपको चाहिए, जो मैंने आपको सारे टॉपिक्स को बताया, आप यहाँ से स्क्रीनशॉट लेके देख सकते हो, या फिर आप हमारे टेलीग्राम the educator live, देखो मैं फिर से बता रहा हूँ, THEEDUCATORLIVE, बिना कोई स्पेस दिए आपको लिख लेना है और चैनल को जाके ज्वाइन कर लेना है। जो भी मैं पढ़ाऊँगा उसकी PDF वहाँ पे ज़रूर अपलोड करता हूँ मैं, और वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको वहाँ से मिलती रहेगी। जिन लोगों के पास टेलीग्राम चैनल है, आप टेलीग्राम को से वहाँ पे मुझे ज्वाइन कर लो। दूसरी बात, जिन लोगों के पास नहीं है वो क्या करेंगे, वो भी जाके टेलीग्राम को आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लो। बहुत कमाल की ऐप है, आपके काम की ऐप है। पढ़ाई में आप यहाँ से अपने आप को क्या करोगे, आगे कर पाओगे। तो जाके आप क्या कर लो, उसको देख लो। उसके बाद आपको इंग्लिश सिलेबस की भी एक डिटेल वीडियो जो है मैं बना दूंगा। आप लोगों का काम मैं फिर से याद दिला दूं, देखो आप सभी के लिए मेहनत मैं कर रहा हूं, तो आप थोड़ी सी मेहनत मेरे लिए भी कर दो कि आप प्लीज़ अपने जो भी दोस्त हैं।